एक बार एम्बेसडर साहब, एम्बेसडर साहब दूसरा सवाल यह उठ रहा है कि क्या जो अभी Tawang में हुआ, इसको बहुत सारे मिलिट्री से जुड़े लोग, हमारे वेटरन्स जो है उनका कहना है, जनरल साहब ने वहां सर्व किया कि भाई ये होता रहता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन क्या हमारा ऑपोजिशन क्या कह रहा है, वो कह रहा है कि इसको, इसको बहुत हल्के में ना ले सरकार, और सरकार ना कुछ छुपाए। वहां के अगर सैनिक सैनिक आए, हमारी झड़प हुई जिसमें हमारे सैनिक भी घायल हुए, उनके सैनिक भी घायल हुए, तो इसके विस्तार से बताइए देश के सामने कि क्या क्या हुआ। गलवान की बात किसी भी चीज को लाइटली नहीं लिया जा सकता।
नमस्कार सौरभ जी। और कौन कह रहा है कि लाइटली लिया जा रहा है?
ऑपोजिशन।
विदेश मैं मैं ये कह रहा हूँ कि वो कह रहे हैं कि लाइटली लिया जा रहा है, पर हकीकत क्या है? जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने स्टेटमेंट दी है, उन्होंने एक्सप्लेन किया है कि क्या सिचुएशन है। देखिए, मैं एक आ, कुछ और कहना चाहता हूँ। हम एक लोकतंत्र हैं और लोकतंत्र में विपक्षी पार्टीज का ये हक है, कर्तव्य है कि सरकार से सवाल उठाए जाएं, सरकार के खिलाफ जो भी कहना चाह, चाहते हैं वो कहा जाए। पर एक परिस्थिति ऐसी होती है जब आर्थिक, जब बाहरी संकट होता है या अंदरूनी संकट होता है, तो उस वक्त आंतरिक मतभेद भुला दिए जाते हैं।
ये भाई अपना खुद का सुपरमार्केट बना के महीने का 10 लाख कमा रहे हैं। हाँ, सिर्फ पैसे वाले नहीं, आप भी कर सकते हैं। ffreedom app को अभी डाउनलोड कीजिए।
और संदेह करना सरकार पे उस वक्त दुश्मन का मनोबल उठाता है और अपना मनोबल गिराता है।
जी।
तो अब देखिए, निश्चय कौन कर रहा है, चुनी हुई सरकार कौन सी है, लोगों ने किस सरकार को चुना है, वही सरकार निर्णय करेगी। वो गलत करेगी, ठीक करेगी, ये जरूर, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ठीक कर रही है गलत कर रही है, कोई भी सरकार अपनी समझ के हिसाब से निर्णय लेगी और आखिर में जनता की अदालत है, वहां फैसला होगा। पर जिस वक्त संकट है उस वक्त आप अगर एम्बेरस करेंगे सरकार को तो थोड़ी सी कठिनाई हो जाएगी, क्योंकि
एम्बेसडर साहब, उसमें फर्क यह है, आपकी, आप कह रहे हैं जिस वक्त संकट है उस वक्त की बातें ना उठें, संकट मान सरकार नहीं रही है, विपक्ष कहता है बहुत बड़ा संकट खड़ा है दरवाजे के ऊपर। पहले तो यह तय हो जाना हम परेशानी में है या नहीं है।
देखिए, संकट तो सरकार भी मानती है। जब जब विदेश मंत्री कहते हैं कि इस वक्त हमारी चीन के साथ स्थिति, जो रिश्ते हैं
ये भाई अपना खुद का सुपरमार्केट बना के महीने का 10 लाख कमा रहे हैं। हाँ, सिर्फ पैसे वाले नहीं, आप भी कर सकते हैं। ffreedom app को अभी डाउनलोड कीजिए।
वो पहले जैसे नहीं है, तनाव है रिश्तों में। जब तक ये, ये अपना स्टेटस को एंटी रिस्टोर नहीं करेंगे तब तक रिश्ते नहीं सुधरे, तो स्थिति तो है ही है।
चलें, ठीक, ठीक।
पचास हजार हमारे सोल हमारे सोल्जर्स हैं वहाँ, eye ball to eye ball contact है, पूरा का पूरा बॉर्डर लाइव है, तो स्थिति तो है ही है।
ठीक है, ठीक है। आपके लेके आपका मानना यह है कि ऐसी परिस्थिति में सरकार विपक्ष एक सुर में बात करें तो बेहतर लगता है, बजाय कि एक दूसरे पर हम इल्जाम तराशी करें। आप जब कह रहे थे, मैं देख रहा था कलीम साहब मुस्कुरा रहे हैं, आपने कहा कि सरकारें जो है अपने अपने हिसाब से डील करती हैं बातों को।
सौरभ जी, सौरभ सौरभ जी, मैं सिर्फ एक चीज सिर्फ एक चीज कह, एक चीज और कहना चाहता हूं कि जब संकट है तो इसमें कि हम घड़ी देख के नहीं कह सकते कि ये दो दिन में टलेगा, दो साल में टलेगा।
हाँ ओके, ठीक है,
जब नॉर्मल हो जाएगी स्थिति तो आप स, स, सरकार को आड़े हाथों लीजिए, पूछिए, इस वक्त क्यों?
ठीक है। एम्बेसडर साहब मुझे रोकना पड़ेगा, मुझे ब्रेक के लिए रुकना है। कलीम साहब ने बड़े धैर्य से सबको सुना है और आपकी बात पर खासकर मुझे लग रहा है वो रिएक्ट करना चाह रहे हैं। कलीम साहब आपके साथ हम शुरुआत करेंगे। एम्बेसडर विष्णु प्रकाश ने कहा कि जब देश के सामने कोई परिस्थिति खड़ी हो, कोई संकट खड़ा हो, तो उस वक्त सरकार को कटघरे में खड़ा करने के बजाय कुछ वक्त इंतजार किया जा सकता है, स्थितियां सामान्य हो जाए, उसके बाद सरकार से बहुत कुछ पूछा जा सकता है।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।